लगातार दूसरे दिन तापमान जमाव बिंदु के नीचे रहने से कई स्थानों पर खेतों, बर्तनों में रखे पानी की बर्फ जम गई। सर्दी इतनी तेज थी कि देर सुबह तक ठंडक का असर कम नहीं हुआ। धूप होने के बावजूद भी ठंडक रही। शेखावाटी का sikar, Jhunjhunu व Churu जिला सबसे ज्यादा ठंडा रहा। मौसम विभाग की माने तो आज का दिन भी शेखावाटी के sikar, Churu व Jhunjhunu सहित प्रदेश के ज़्यादातर जिलों में शीतलहर के साथ सर्दी तेज रहने की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार शेखावाटी सबसे ठंडा और सबसे गर्म रहने की बड़ी वजह है कि यहाँ का इलाका रेतीला है और सर्दी के मौसम में जब खेतों में सिंचाई की जाती है तो इस इलाके में नमी बढ़ने लगती है और उत्तरी हवा का दबाव बढ़ने से इलाका पूरी तरीके से ठंडा हो जाता है।
बर्फ जम रही है।
ओ देखो भाई साहब सर्दी के मायने आज तो।